हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। बात करेंगे आज इस वीडियो में एक बार फिर से इंडियन सिनेमा की एक और upcoming and much awaited big budget film Border 2 को लेकर, जिसे लेकर काफ़ी सारी अपडेट सामने आ रही हैं। तो बस जानेंगे आज इस वीडियो में कि फिल्म कब से स्टार्ट हो सकती है शूटिंग इसकी और ये फिल्म कब तक रिलीज़ हो सकती है। आपको जानकर हैरानी होगी, इस फिल्म के लिए सनी देओल ने 50 करोड़ की फ़ीस चार्ज की है, जो कि अभी तक की सबसे ज़्यादा फ़ीस है जो कि सनी देओल चार्ज कर रहे हैं किसी भी फिल्म के लिए। और इतना ही नहीं, इसके अलावा प्रॉफिट में से कुछ शेयर भी लेने वाले हैं Sunny Deol for the first time. Reason ये है कि कहीं ना कहीं ये फिल्म पहले भी बनने वाली थी 2015 में, लेकिन चीज़ें वर्कआउट नहीं हुई क्योंकि कहीं ना कहीं मेकर्स को लगा कि इतना बड़ा बजट सनी देओल को लेकर अभी लगाना बेकार होगा। लेकिन जब गदर 2 जैसी सक्सेसफुल मूवी रिलीज़ हुई, उसको इतना अच्छा रिस्पॉन्स मिला, तो मेकर्स ने हंसते हंसते 50 करोड़ की डील साइन कर दी। 50 करोड़ देने के लिए तैयार हो गए एज अ फीस, और इसके अलावा प्रॉफिट शेयरिंग के लिए भी वो मान चुके हैं। अब बात करूँ अब फिल्म को लेकर कि फिल्म की शूटिंग कब से स्टार्ट हो सकती है, तो बताना चाहेंगे अर्ली 2024, यानी कि स्टार्टिंग में ही 2024 के स्टार्टिंग में ही बॉर्डर 2 की शूटिंग स्टार्ट कर दी जाएगी। इस फिल्म का क्रेज़ वाकई काफ़ी ज़्यादा देखने वाला है और यकीन मानिएगा ये फिल्म अधूरी होगी पूरी तरह से सनी देओल के बिना, Sunny paji के बिना। तो ऐसे में क्या लगता है बॉर्डर 2 जिसका बजट ही अब 150 करोड़ के आंकड़े को टच करने वाला है, ये फिल्म कितने करोड़ की ओपनिंग लेगी? क्या जिस तरह से प्यार मिला, रिस्पांस मिला गदर 2 को, वो रिस्पांस बॉर्डर 2 को मिल पाएगा? आपकी राय आप लोग कमेंट में मेंशन कर सकते हो और बताना मत भूलिएगा कि आप इस फिल्म में गदर 2 में सनी देओल के अपोजिट मेन लीड में किस किस एक्टर को देखना चाहते हो। बॉबी देओल कंफर्म होंगे, सुनील शेट्टी कंफर्म होंगे और हो सकता है संजय दत्त भी आपको इसमें नजर आए, क्योंकि बॉर्डर 2 एक मल्टी स्टारर फिल्म होगी। इनके अलावा आप इस फिल्म में किस किस को देखना पसंद करोगे, आपकी राय कमेंट में मेंशन कर सकते हो। वीडियो आपको पसंद आई हो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना। Thank you, bye bye, take care, keep supporting.